क्या आपका मन पढ़ने में नहीं लगता है? पढ़ते समय नींद आ जाती है और Padha hua yaad nahi rehta? अगर आपके साथ ये समस्या है तो इस वीडियो को देखने के बाद ये समस्या हमेशा के लिए दूर हो जाएगा। तो चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। मेरा नाम है श्रवण कुमार सागर और आप देख रहे हैं Yogita Online Classes. तो सबसे पहले हमें समझना होगा हमारा ब्रेन के बारे में, क्योंकि सारा खेल ब्रेन का है। तो ब्रेन के बारे में आपको समझना होगा। आपका जो दिमाग है, आपका मस्तिष्क है, वो कैसे काम करता है, इसको समझना होगा। अगर आप इसको समझ जाते हैं तो आप समझ जाएंगे कि आपको पढ़ने में मन क्यों नहीं लगता है, अगर आप कोई चीज़ पढ़ते हैं तो याद क्यों नहीं रहता है, ये समस्या खत्म हो जाएगा। तो देखिए, ब्रेन का जो होता है तीन लेयर होता है या तीन डिपार्टमेंट होता है, ऐसे हम कह सकते हैं। ब्रेन को हम तीन भाग में यहाँ पे बांट देते हैं, इसका तीन डिपार्टमेंट होता है, तीन लेयर कह सकते हैं। तो पहला जो लेयर होता है वो होता है हिंट ब्रेन, दूसरा होता है मिड ब्रेन और तीसरा होता है फोर ब्रेन। तीन अलग अलग भाग में बांट दिए, पहला हिंट ब्रेन, दूसरा मिड ब्रेन और तीसरा फोर ब्रेन। तो सबका अलग अलग काम है, किसका क्या काम है थोड़ा इसको समझते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं हिंट ब्रेन की। तो हिंट ब्रेन का काम है, देखिए आप सांस लेते हैं और ये चीज़ ऑटोमेटिक होता है, आपका धड़कन चलता है, शरीर में ब्लड का सर्कुलेशन होता है, रक्त परिसंचरण होता है और ये सारा, कभी छींक आ जाती है, बहुत सारे ऐसे कार्य है जो आप उसके लिए सोचते भी नहीं है और उसका जो है काम होते रहता है। जैसे कि आप चलते चलते पैर में कांटा गड़ जाता है तो तुरंत दिमाग को सूचना मिल जाता है और इसके लिए आप तैयार नहीं होते, लेकिन तुरंत ही वो आप पीछे हट जाते हैं। ये चीज़ कैसे हो जाता है? तो ये सब का सारा काम जो है शरीर में जो सांस लेना, धड़कन का चलना, शरीर में खून का दौड़ना, ये सब जो पाचन क्रिया, हम लोग सोए भी रहते हैं तब भी ये सब काम होते रहता है। तो ये सब काम करता है कौन? हिंट ब्रेन काम करता है, ठीक है। और हिंट ब्रेन काम करने में कितना ऊर्जा चाहिए? इसको 20% ऊर्जा चाहिए। अब देखिए, जितना हम लोग खाते हैं उससे जो पोषक तत्व मिलता है, जो शक्ति मिलता है, तो हमारे शरीर में टोटल 79 ऑर्गेन्स है, यानी अंग है कह सकते हैं। जिस तरह से हाथ, पैर, मुंह ऐसे करके अंग को गिनेंगे तो उन्नासी अंग है शरीर में, और उसी में से एक अंग है ब्रेन। और ब्रेन को मान लीजिए 100% ऊर्जा है तो 25% ऊर्जा ब्रेन अकेला लेता है। तो इससे आप समझ सकते हैं कि हमारा ब्रेन कितना पावरफुल है। और बाकी जो बचा अठहत्तर पर पचहत्तर प्रतिशत, उसी से अठहत्तर ऑर्गन्स को काम चलाना पड़ता है, ठीक है। यानी एक परसेंट से कम ऊर्जा ही बाकी अंग को मिलता है, लेकिन ब्रेन अकेला 25% ऊर्जा खपत करता है। तो इसलिए ब्रेन ज़्यादा ऊर्जा लेता है और ज़्यादा शक्तिशाली होता है मनुष्य का ब्रेन।
तो यहाँ पे हिंट ब्रेन को कितना चाहिए, 20%। किस काम के लिए, सांस को चलाने के लिए, खून को दौड़ाने के लिए, शरीर में जो भोजन हम लोग खाते हैं उसको पचाने के लिए, और ये सारे इस टाइप के जो काम है तो वो हिंट ब्रेन का है और इसमें उसको 20% ऊर्जा चाहिए। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि हम लोग का सोने का टाइम निर्धारित नहीं है, खाने का टाइम निर्धारित नहीं है, तो उस कंडीशन में क्या होता है कि इसका जो खपत है वो बढ़ जाता है। तो ये 20 की जगह 40% ऊर्जा खपत कर देता है। अगर हम लोग कोई भी, जैसे आप जैसे मान लीजिए आप 3 टाइम खाते हैं, आपका सुबह में 8 बजे खाते हैं, तो हिंट ब्रेन निर्देश करता है कि 8 बजे आप खाना खा लीजिए। और आप क्या करते हैं, उस अगर रेगुलर है तो 20%, अगर मान लीजिए आप हिंट दे दिया कि 8 बजे का खाना खाइए, लेकिन आप 8:30 बजे खा रहे हैं, 9 बजे खा रहे हैं, 10 बजे खा रहे हैं, कभी 12 बजे खा रहे हैं, कभी 7 बजे खा रहे हैं, मतलब कोई लिमिट ही नहीं है आपका कि कब क्या करना है, कभी भी सो जाते हैं। तो इस कंडीशन में क्या होगा, ऊर्जा आपका बढ़ेगा। यानी मतलब हिंट ब्रेन जो है जितना ऊर्जा दिमाग को मिला उसका 40% उपयोग यही कर लेगा। उसके बाद आते हैं मिड ब्रेन। मिड ब्रेन का काम क्या है, इसको समझते हैं। इसका काम है जो कुछ हम देखते हैं, सुनते हैं, महसूस करते हैं, उसको दिमाग के अंदर में ऑब्जर्व करना, उसको याद रखना, डाटा कलेक्ट करना कह सकते हैं। जैसे मान लीजिए आप कोई चीज़ पढ़ते हैं या कोई सिनेमा देखते हैं, कोई गाना सुनते हैं, वो सब चीज़ को याद रखने का जो काम है वो मिड ब्रेन का है। तो मिड ब्रेन का काम हो गया। और इसको चाहिए कितना परसेंट ऊर्जा, इसको चाहिए आपको 30% ऊर्जा, ठीक है, 30% ऊर्जा चाहिए जितना दिमाग को मिला उसमें से, तब ये सही से काम करेगा। तो अगर, अगर हम क्या करते हैं, दिन भर ज़्यादातर मोबाइल देखते हैं या टीवी देखते हैं या इस तरह का और भी कोई गेम खेलते हैं, अगर इस सब सारा चीज़ करते हैं, बहुत सारे बातें करते हैं, तो इस कंडीशन में क्या होता है हमारे, या पेपर और बहुत सारा देखते हैं, बहुत ज़्यादा पढ़ लेते हैं, तो उस कंडीशन में जो मिड ब्रेन है उसको ज़्यादा कुछ याद करना पड़ता है, ज़्यादा कुछ उसको जो डाटा कलेक्ट करना होता है। और इस कंडीशन में क्या होता है, ये 30 की जगह 50% तक ऊर्जा को खपत कर देता है, ठीक है। तो यहाँ पे अब देखिए, अब फोर्टी, अब फोर्टी, ट्वेंटी की जगह 40% ये, 30 की जगह 50% ये। अब इसके लिए कितना ऊर्जा बचा, 10%। इसको चाहिए कितना था, 50% ऊर्जा चाहिए था फोरहेड ब्रेन का। और ये फोरहेड ब्रेन जो है इसका काम क्या है, सोचने का काम, तर्क करने का काम, विचार करने का काम, ये इसका है फोर ब्रेन का। तो अब जैसे आप पढ़ते हैं तो उसको समझना है, है ना, उसको समझना है और उसके बारे में सोचना है। कोई सवाल बना रहे हैं, अब जैसे सवाल बनाने लगते हैं नींद आने लगता है, तो सवाल बनाएंगे तो उसमें दिमाग लगाना पड़ेगा। तो सोचने वाला जो काम है ये फोर ब्रेन का है। और आपको एक मज़ेदार बात बताएं कि ये जो दोनों ब्रेन है ये जानवरों में भी होता है, मिड ब्रेन और हिंट ब्रेन जानवर में भी होता है, लेकिन ये फोरहेड ब्रेन जानवर में नहीं होता, ये सिर्फ मनुष्य में होता है। आप सोचिए आपकी कितना भाग्यशाली है कि आपको सोचने समझने का, तर्क करने का भी दिया गया है, सिस्टम दिया गया है, ब्रेन दिया गया है, लेकिन ये जानवरों में नहीं दिया गया है। इसीलिए जानवर सोच नहीं पाते हैं। ये इतना सारा काम तो जानवर भी कर लेते हैं, उसको भी कुछ ना कुछ चीज़ें याद रहती है और उसको भी जो है सारा कुछ होता है, लेकिन ये सोच नहीं सकता, वो आगे की नहीं सोच सकता, फ्यूचर की नहीं सोच सकता, तर्क विचार नहीं कर सकता। लेकिन हम लोग कर सकते हैं और कर सकते हैं। इसके लिए ऊर्जा चाहिए कितना, 50% ऊर्जा आपको चाहिए होता है। तो यहाँ से हमको जितना खपत होता है उतना ही अगर करें तो हमें 50% ऊर्जा मिलेगा और तब हम लोग सोच विचार सकते हैं, तर्क कर सकते हैं, सवाल बना सकते हैं, समझ सकते हैं और बहुत कुछ कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे हो क्या रहा है, आप इसके लिए बचा के कितना ऊर्जा रखें, 10%। इसीलिए जब आप पढ़ने बैठते हैं तो 10 मिनट पढ़ते हैं और उसके बाद आपको नींद आने लगती है, है ना, और आपसे सवाल नहीं बनता, आपको कुछ भी समझ में नहीं आता कि अब क्या करें। तो यही गड़बड़ है। तो इसको ठीक कैसे करेंगे, अब इसको समझते हैं। तो सबसे पहले आपको समय निर्धारित करना होगा, ठीक है। समय आप निर्धारित कीजिए कि आपको कब सोना है, कब जगना है, कब कब आपको खाना है, मतलब सारा कुछ जो आप मेन मेन काम है, सोना और खाना, है ना, इसको व्यवस्थित कीजिए, कब स्नान करना है, ये सारा चीज़ को अगर आप व्यवस्थित कर लेते हैं तो हिंट ब्रेन का जो ऊर्जा खपत ये 20% है, ये 10% पे आ सकता है। मतलब आप सब काम जब नियमित रूप से करेंगे तो आपको 8 बजे भूख लगा, एक बार में हो गया, हिंट में निर्देश कर दिया खाना के लिए और आप खा लिए। अब उसके बाद दोबारा उसको काम नहीं करना पड़ेगा, फिर दोबारा निर्देश नहीं देना पड़ेगा। तो यहाँ पे ऊर्जा का बचत होगा, तो ये 10% से काम चला लेगा। और ये जो हमारा 30% ले रहा है, अगर हम इसको ज़्यादा मोबाइल ना देखें, ज़्यादा टीवी ना देखें, ज़्यादा इधर उधर का फालतू बात ना करें, अपना डिसिप्लिन लाइफ जिएं, जितना ज़रूरी है उतना ही डाटा हम अंदर डालें, उतना ही चीज़ हम उसके बारे में ही सीखें, ज़्यादा ना पढ़ें, जो ज़रूरी है उसी को पढ़ें, तो ये 30 के जगह 20% पे आ सकता है। 20% ऊर्जा ही ये खपत करेगा, ठीक है। और इस कंडीशन में इस कंडीशन क्या होगा कि अगर हम इस ऊर्जा को बचा ले यहाँ से, तो यहाँ पे 20 10 30 हो गया, तो यहाँ पे कितना बच जाएगा, 70% ऊर्जा हमारा बचेगा। जिसको चाहिए 50% उसके लिए बचा है 70%। तब हमारा क्या होगा कि हमें सोचने के लिए काफ़ी सारा ऊर्जा होगा, नया चीज़ करने के लिए, सवाल बनाने के लिए, मतलब बहुत सारा कुछ हम नया कर सकते हैं और अच्छा से कर सकते हैं। और तब जो है वह विद्यार्थी टॉपर बन सकता है, तेज़ बन सकता है, उसको कोई चीज़ का कमी नहीं होगा। और क्योंकि उसके पास ताकत है, दिमाग का ताकत है, और दिमाग का ताकत क्या सबसे बढ़ के है। तो ये चीज़ आपको करना होगा। तो आपको I hope आपको समझ में आ गया होगा कि सारा खेल दिमाग का है और आप कैसे इसको ठीक कर सकते हैं। अगर आप ये कर पाते हैं तो आपका दिमाग सही से काम करेगा और कोई दिक्कत नहीं होगा, आपको आराम से पढ़ने मन लगेगा, सारा कुछ याद होगा और पढ़ते समय कभी नींद नहीं आएगी। तो उम्मीद करते हैं ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। तो कमेंट करके बताएं कि आप हमारी बातों से सहमत है तो लाइक कीजिएगा और दूसरे तक शेयर भी कीजिएगा। चैनल पर नए तो इस तरह के वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब भी कीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।